हलो दोस्तों वेलकम टू एमेसराइट्स आज के इस वीडियो में आप देख रहे हैं होंडा है ने से भी 350 एनवर्सरी एडिशन का क्विक रिव्यू में आपके लेकर रहे हूं तो मैं आपको बताना चाहूंगा इस बाइक में जो एनवर्सरी एडिशन है तो इसमें आपको क जू आपको मिलता है जो होंडा की भीजिंग आपको मिलती है और यहां तौ आपको सब्सक्राइब गाया है जिस पहल इसमें आपको मैकिसम पर मिलती है more than 20 BSP की और maximum torque मिलता है 30NM का इसमें टार्क मिलता है और इसमें जो engine लगा है single cylinder air cold इसमें engine लगा हुआ है और fuel tank आपको मिलता है इसमें 15 liter का fuel tank दिया हुआ इसमें और आपको जो इसमें mileage मिलती है 35 kmpl की mileage मिलती है इस bike में और दोस्तो इसमें आपको safety feature के बात करें ब्रेकिकिंग की बात करें तो in front में इस bike में आपको dual channel ABS मिलता है alloy wheels इस bike में y shaped के alloy wheel दिया धुगा है और इस bike में headlamp दिया हुआ ए LED headlamp का setup आप आपको मिलता है round shape में दिया हुआ है retro styling headlamp मिलता है और इस bike में i suspension मिलती है फ्रंट में टेलिसकोपिक सस्पेंशन दिया हुआ हे और रियर में आप देखेएंगे तो इस bike में जो रियर सस्पेंशन मिलती है tween hydraulic type का इसमें सस्पेंशन दिया हुआ है curve grade आपको मिलता है इस bike का, 181 kg का is नीचे च्रफेंशनitt दिया हुआ है ग्राउंड क्लेंस की बात करें तो इस बाइक में जो ग्राउंड क्लेंस आपको मिलती है 166 mm का इसका ग्राउंड क्लेंस दिया हुआ है सीट है आपको मिलती है इस बाइक में 800 mm का सीट है दिया हुआ है लेदर सीट आपको मिलती है इस बाइक में 미ٹर कंसोल आपको मिलता है इसमें के रिखेंग अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इस बारी का जो आपके छो आंड़ोड प्राइसी में रउन वाला है के थीसपशन तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आकाम को प्रेस करें जिससे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंशती रहे थेंक्स पर वाचिंग प्राइब को हाचिंग